नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सुप्रीत और आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल पर। दोस्तों, आज का मैं जो आ, मेरा वीडियो है, ये वीडियो ना एक पॉलिटिकल वीडियो है, एक पॉलिटिकल एनालिसिस है, जिसमें मैं अपना ओपिनियन कहें या फिर अपनी आइडियोलॉजी इसमें शामिल कर रहा हूँ। और ये जो भी मैं कह रहा हूँ, ये आ, ना ये मैंने एक दो लोगों से नहीं, कम से कम आ, कई लोगों से सुन रखा है और जो कि प्रभावी भी है। अभी 2024 के जो चुनाव है उसका आखिरी चरण जो है परसों एक तारीख को चुनाव होगा। आज इकतीस आज इकतीस मई है और एक तारीख को चुनाव होगा। इससे पहले जब चुनाव पहला चरण हुआ था तो चुनाव आयोग ने पहले की तरह, जिस तरह पहले आम चुनाव होते रहे हैं, उन चुनावों की तरह जो है वोटों का नंबर शेयर नहीं किया और 11-12 दिन बाद जो है बड़े लेट उसने अपना डेटा शेयर किया कि इतने दिनों बाद फिर लोगों ने अपना जो है एक वो भी जताया। लोग क्या कहेंगे, फिर कुछ जागृत संस्थाएँ होती हैं वही जाके जो है कोर्ट में पहुँची, सुप्रीम कोर्ट को जाके बोला उन्होंने कि भैया इनसे कहिए कि इतना लेट डेटा कैसे आ रहा है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी बोल दिया कि भैया हम जो है इनको चुनाव के टाइम पे हम जो है बाधा नहीं डाल सकते। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के सामने जो चुनाव आयोग ने जो अपनी बातें कही कि हम इसलिए डाटा शेयर नहीं कर सकते और एक फॉर्म ट्वेंटी सेवन सी या सी ट्वेंटी सेवन जिसे कहते हैं उसकी बात हुई थी, जिसमें आ, कितना डेटा आ, मतलब कि कितनी वोटिंग हुई है। और पहले वोटों की पहले गिनती बताई जाती थी कि इतने लोगों ने इतना मतदान हुआ है। अगर एक शहर के अंदर डेढ़ से दो लाख लोग रहते हैं तो वो दो लाख लोगों में से कितने लोगों ने वोट डाला है, इतनी वोटिंग हुई है, इतने लाख वोटिंग हुई है, ठीक। लेकिन अब परसेंटेज में बात हो रही है। अब वो परसेंटेज आप कह रहे हो कि परसेंटेज किसकी होगी? कहीं पर अगर एक हज़ार की आबादी वाला कोई छोटा सा जो है गाँव है और वहाँ पर आपने कह दिया भैया छियासठ प्रतिशत चुनाव हुआ है, यहाँ पर छियासठ प्रतिशत जो है यहाँ पर आपका जो है वोटिंग हुई है। अब छियासठ प्रतिशत जो वोटिंग है जिसकी बात करें, छियासठ प्रतिशत किस चीज़ का छियासठ प्रतिशत? वोटों का नंबर तो आपने बताया नहीं कि इतने वोट डले हैं। भाई हम ये तो नहीं आपसे पूछ रहे कि कितने वोट डाले गए, मतलब कि, किसने किसको डाला, लेकिन ये तो ये तो डाटा कभी शेयर भी नहीं किया जा सकता, हो भी नहीं सकता। और वैसे भी, और दूसरी बात है कि भाई परसेंटेज आप बता रहे हो, आज वो एक हज़ार का परसेंटेज है तो कल वो कितने का परसेंटेज हो जाएगा, आपने तो परसेंटेज बता दिया। दूसरी सबसे बड़ी चीज है कि आप एक डिजिटल युग में आप कह रहे हो कि हम इतना टाइम ले रहे हैं क्योंकि हमें ना ये हम कर नहीं सकते, ऐसा ऐसा वो बोल रहे हैं।
अब ज़रा गौर किया जाए कि जिस दिन चुनाव का पूरा चरण खत्म हो जाते हैं, उस समय भी तो आप नंबर ही बताते हो कि इतना जो है वोट मिले हैं, ठीक है। फिर आप प्रत्याशी का भी आंकलन कर देते हो, उसका ही बता देते हो कि आप इसको इतने, इससे इतने ज़्यादा मत मिले हैं, ए प्रत्याशी को बी प्रत्याशी से इतने ज़्यादा मत मिले हैं। तो ये कहना जो चुनाव आयोग का ये कहना कि भाई हमारा ये जो है बड़ा ही गंभीरता का मामला है, हम ऐसे नहीं कर सकते। और भाई आज के टाइम पे यार, आज ईमेल भी पीछे छूट चुका है, अब तो न जाने क्या क्या चीज़ें चल रही हैं और एआई का ज़माना है। और उस समय आप जो है ये कह रहे हो कि ऐसा करने में हमें बहुत समय लगेगा। लेकिन चलिए इस बात को पीछे छोड़ते हुए चलते हैं, आगे की बात करते हैं, क्योंकि हम बात करेंगे लोगों के मन में कयास उनके लगाए जा रहे हैं कि कौन जीतेगा, किसकी सरकार बनेगी। तो मैं एक बात आपको अपनी तरफ से कह दूं, एक आम नागरिक की तरह सोच के अगर हम देखें तो हमारे अधिकार केवल पाँच साल में एक बार मिलता हमको, वो भी वोट डालने का। और इन पाँच सालों में हम जो भी वोट डालते हैं या जिस प्रत्याशी को हम चुनते हैं, उसकी ये गारंटी नहीं हो सकती कि वो उसी प्रत्याशी को जिसको हमने चुना है वो उसी राजनीतिक पार्टी में होगा। हालांकि कुछ लोग व्यक्ति को देखकर वोट देते हैं और कुछ लोग जो है पार्टी को देखकर वोट देते हैं, और ये पिछले दस सालों में होता रहा है या पहले भी कभी हुआ होगा, लेकिन पिछले अब दस सालों में इस चीज में जो है बहुत बड़ा उफान आया है। जैसे कि लोग कहते हैं कि हम नरेंद्र मोदी को वोट देखकर वोट दे रहे हैं, प्रत्याशी चाहे वो कोई भी खड़ा हो, लोग अभद्र तरीके की बात भी करते हैं। कहना मेरा यही है कि अब ये गारंटी नहीं रह गई कि जनता ने जिसको मत दिया वो व्यक्ति जनता के प्रति विश्वास अब रखेगा कि नहीं रखेगा और सीधा जाके अपनी पार्टी बदल लेगा। तो इसमें तो जनता फिर मत दे ही क्यों रही है, जब जनता चाहती नहीं है कि हम ऐसे प्रत्याशी को चुने जो किसी फलानी पार्टी से हो, या जनता चाहती नहीं है कि कोई व्यक्ति जिसे हम वोट दे रहे हैं वो हमारे मन मन मनपसंद की पार्टी में है और इसीलिए हम उसे वोट दे रहे हैं, कल वो जाके दूसरी पार्टी में मिल जाता है, तो ये तो जनमत के साथ एकदम खिलवाड़ है, धोखा है, फ्रॉड है। लेकिन फिर भी यो जो अगर एडमिनिस्ट्रेटिव पद से भी ऊपर जाके ये बात हो रही है, क्योंकि पॉलिटिक्स तो जो है सबसे ज़्यादा ऊपर पॉलिटिक्स प्रभावित करती है एडमिनिस्ट्रेशन को, और ये तो होता रहा है, हमने अपनी आंखों से देखा है। अब बात करते हैं कि चुनाव के नतीजे क्या होंगे। एक आम नागरिक की तरह मैं जो महसूस करता हूं वो बता रहा हूं। देखिए, पिछले दस सालों में नरेंद्र मोदी की सरकार ने एक ऐसा माहौल बनाया जो सब जानते हैं, जो सबको दिख रहा है, जो मोदी समर्थक हो या बीजेपी समर्थक हो वो भी जानता है, और जो आ, इनका जो नैरेटिव समझ चुके हैं और वो इनके अपोज में हैं, इनके अपोजिशन में हैं, चाहे वो राजनेता हो या आम नागरिक हो, वो भी समझ चुके हैं।
अब इसके पीछे एक और चीज घटना घट रही है जिसका आपने कभी अंदाजा नहीं लगाया। आपने देखा है ईडी, सीबीआई या जितने भी जो है वैधानिक और संवैधानिक संस्थाएँ हैं, ये सारी की सारी जो हैं एकदम से पीछे पड़ चुकी हैं विपक्षियों के। जो विपक्ष में है उसके घर सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स और पुलिस, ये सारा उसके ऊपर भारी पड़ जाता है, ठीक। लेकिन जो बीजेपी ज्वाइन करता है, जो सत्ता पक्ष के साथ रहता है, उसको बिल्कुल खतरा महसूस नहीं होता। लेकिन आपने इसको समझ तो लिया, देख तो लिया, ज्यादा ज्यादा आप ये कहेंगे कि भाई ये जो है ये तो सरकार जो दबाव बना रही है, उनको अफसर है वो तो जो सरकार आएगी उनको सल्यूट करना पड़ेगा, उन्हें तो उनकी बात माननी पड़ेगी। इसके पीछे एक और सच है। देखिए, आपने देखा होगा केंद्रीय चुनाव आयुक्त भी इन सब चीजों में कभी-कभी जो है आ, मतलब देखा गया, अब देखा जा रहा है कि जिस तरीके से देरी की जा रही है, जिस काम को हो जाना चाहिए किया नहीं जा रहा है, नियमों से परे चीजें हो रही हैं और ऐसी बातें, ऐसे बयान दिए जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के समक्ष भी कि जिसका कोई लेना देना वास्तविकता से है नहीं है, बस टाला मटोली चल रही है। देखिए, मैं साफ शब्दों में और कम शब्दों में अगर बोलूं तो जो आपका ये जो अगर आप कह रहे हैं ना कि ये सरकार बदल जाएगी या सरकार को जो है ये केवल मोदी जी हराना चाहते हैं, मतलब एक पक्ष दूसरे पक्ष को हराना चाहता है, ये तो है, लेकिन मेरी नज़र में आप लोग जिस चीज़ को नहीं समझ पा रहे, ये समझ चुके हैं तो बोल नहीं पा रहे, मैं बोलता हूँ कि अकेले नरेंद्र मोदी जी भी अब सरकार को जो है हराना नहीं चाहते दूसरी पार्टी को, बल्कि बीच में बैठे जितने भी मशीनरी में लोग बैठे हैं, चाहे वो आरबीआई से हो, चाहे वो चुनाव केंद्र चुनाव आयुक्त हो, चाहे वो एनफोर्समेंट डायरेक्टर के डायरेक्टर हों या पूरा पुलिस प्रशासन हो, जिन जिन राज्यों में मोदी सरकार रही है, चाहे वो कहीं पर भी हो, सब पर दबाव होता है, ठीक है, जो सरकार है। लेकिन अब जो नरेंद्र मोदी जी ने एक ऐसा ताना बाना बुन दिया है कि अकेले उनको ही जोर नहीं लगाना पड़ेगा, उनको केवल प्रेशर ही दे के जोर नहीं लगाना है। उनके द्वारा जो काम किया गया है वो काम तो नरेंद्र मोदी जी या बीजेपी के कहने पे प्रेशर पे किया गया है। अब चाहे वो कैसा भी हो, आपने देखा होगा साउथ ब्लॉक में आग लग गई थी, ठीक है, और संसद के तो ये जो भी है जहां भी आग लगी, ठीक है, तो जितने भी अधिकारी हैं, जितने भी आईपीएस हैं, जो भी सेक्रेटरी लेवल पे हैं, वो अंदर सारे डर रहे हैं। ये बात भी देखने को मिल रही है कि अगर सत्ता बदली तो क्योंकि हमने तो काम किया है आ, उनके कहने पे, ये तो चले जाएंगे, ठीक है, लेकिन देश के ऊपर जो वर्ल्ड बैंक से लोन लिए गए हैं, जिस पैसे की हेराफेरी यहां से वहां की गई है, जिस हिसाब को बिगाड़ा गया है, जो रूल बुक के हिसाब से काम नहीं हुआ, चाहे वो चुनाव आयोग हो, इन्फोर्समेंट डायरेक्टर हो, चाहे वो सेबी हो, चाहे मतलब सेबी, सॉरी सेबी नहीं कहना चाहिए मुझे, चाहे वो कोई भी बड़ी बड़ी, चाहे कोई भी संस्था क्यों ना हो, और साथ के साथ बड़े बड़े बिजनेसमैन और पत्रकार तक इसमें शामिल हैं, वो सारे के सारे कुल मिलाकर उन्होंने जो काम किया है मोदी जी के दबाव में या फिर बीजेपी के दबाव में किया है। अब जब दबाव में उन्होंने काम सारे गड़बड़ कर दिए हैं तो मोदी जी ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला है कि मैं पहले तो उनसे वो काम करवा लिए, वो तो जानते हैं कि मैं तो झोला उठा के चल दूँगा, अब जब झोला उठा के तो वो बंदा चल देगा, ठीक है, लेकिन गाज किस पर गिरेगी? गाज गिरेगी इन अधिकारियों पे। और ये मास्टर स्ट्रोक मोदी जी ने खेला है कि मैं तो मेरे कहने पे करा, ये खुद ही अपने आप मतलब पूरी मशीनरी मिलके अदर पार्टी, चाहे इंडिया अलायंस हो, सपा हो, बीएसपी जो भी हो, इन कांग्रेस हो, इन सबको हराने के लिए वो पूरी जो है जो अंदर मशीनरी है वो भी सपोर्ट नहीं करेगी अदर पार्टी को आने के लिए, क्योंकि क्योंकि उन्हें अब अपनी जान बचानी है। उन्हें पता नेता तो चले जाएँगे और इनके कहने पे, क्योंकि उन्होंने उनको इतना विश्वास दिला दिया था कि हम तो हैं ही, हम तो हैं ही, हम तो कभी नहीं जाने वाले। और अब अंदर ऑफिस में डर लग रहा है, अंदर जो है भयानक स्थिति पैदा हो चुकी है। जो चाहे अफसर छुट्टी पे गए हैं, आप देख लीजिए सेना अध्यक्ष का जो है जो है उनका टर्नओवर बढ़ा दिया गया है, ठीक है, एक महीने डेढ़ महीने जितने का भी है, अलग अलग चीजें हो रही हैं, कैसे हो रहा है ये सब, ठीक है। और जब नई सरकार आएगी और वो सारी चीजें दोबारा चेक करेगी तो फिर जो जाँच एजेंसियाँ थी उन पे भी जाँच बैठेगी, तो कितना बड़ा जो है मतलब वो ऐसा नहीं, आपको ऐसा देख के लगता नहीं जैसे अंग्रेजों ने जब पूरे देश को लूट के चले गए थे तो वो तो चलो अंग्रेज थे, अब उनकी जाँच क्या करें, उनका तो इतिहास है। लेकिन जब ये जो कह रहे थे दो करोड़ नौकरियाँ देंगे, ये जो कह रहे थे कि हम जो है हम ही राम को लाए हैं, जो कह रहे थे कि हमने ही देश को बचाया है, बाकी, और अभी तो मोदी जी ये बोल दिए कि भैया वो गांधी जी को तो पिक्चर बनने से पहले कोई नहीं जानता था। यार कैसी कैसी बातें हो रही हैं। अब सभी अफसरों में ये डर है और नरेंद्र मोदी जी ने बहुत दूर की सोच के ये काम किया कि केवल मुझे ही अपना जोर नहीं लगाना पड़ेगा जीतने के लिए, ये मेरी मशीनरी जो नीचे बैठी है, ना कि मेरी जो संवैधानिक तंत्र के लोग बैठे हैं, यही मुझे बचाने के लिए आगे आएँगे, क्योंकि ये ये अपने आप को बचाने के लिए नहीं, मतलब मुझे बचाने के लिए नहीं, सरकार को बचाने के लिए नहीं, बल्कि खुद को बचाने के लिए सरकार बचाएँगे। तो दोस्तों अभी तक मेरा इतना ही कहना था। ये वीडियो घर घर तक पहुंचाइए, लोगों तक पहुंचाइए, आने वाले भविष्य तक को अपना अगर बचाना है तो एक तारीख को कहाँ वोट करना है आपकी अपनी मर्जी। जय हिंद।